अकसर देश भर में जेल में बंद قैदियों को सुधारने और उनके उठान के लिए तरहे तरहे के कारिकरम चलाए जाते हैं इसी कड़ी में हृदवार जेल प्रिशासन दौरा जेल में बंद कैदियों को सुधारने के लिए एक अनोखी पहल की जा रही है जिसे अपरादी को सही माहौल दे कर उससे सुधारा जा सकता है जानकारी की अनुसार हरदवार जेल प्रशासन ने यहां के कैदियों को अच्छा माहौल बनाने के लिए मिनी सिनेमा हौल तैयार किया है यहां पर कैदियों को देश भक्ती पर बनी फिल्में दिखाई जाएंगी ताकि बाहर निकलने के बाद वो गलत कामों से परहिज करें वहीं जेल अधिक्षक मनुझ कुमार आरे ने इसके पीछे उदेश बताते हुए कहा कि कैदी धार्मिक और देश भक्ती फिल्में देखकर अपराद की दुनिया को छोड़ जेल में जाने के बाद अच्छा जीवन जी सकें इसके साथ ही सांस्कृतिक फिल्में भी इस जेल में इस सिनेमा में दिखाई जाएंगे मनुझ कुमार आरे ने बताया कि जिला कारागार में बंदियों के तनाव को कम करने के लिए लगातार हमारे दुवरा प्रयास किया जा रहा है एसे पहले हमने हरिदवार जेल में कृष्ण लीला का भी मंचन आयोजित करवाय था जो कि सफल आयोजन रहा कि बहुना जागरेось करता इस सिनेमा हूल का उदेश इस सिनेमा हूल का नाम मनें प्रेम मंदिर साने होल लखा है और यह बर्तिक बारह से तीन बजे का सो ने में लग बग 2000 का पूर मेरे मन में विचार आ है कि क्यों ना एक हमारे पास एक बड़ा सा हॉल एक खाली पड़ा था क्यों ना इसका एक सदूपियों किया जाए और उसमें मैंने प्रोजेक्टर और पर्दा इंगेज किया कहीं से और किसी से दान में लिया और उसके माध्यम से जो है अब प्रोजेक्टर के माध्यम से जो है उसमें मूवी जो है प्रती दिन जो है एक बेरख वालों को एक दिन जो है सिनेमा जो है दिखाए जाता है आपको बता दें कि हरिद्वार जेल परशासन यहाँ बंध कैदीयों को सुधारने और उनका मन अपराद की दुनिया से हटाने के लिए कई कारकरम करता रहता है जेल प्रशासन की तरफ से कैदियों के लिए कभी योग तो कभी प्रवचन या कभी कृष्ण लीला का मंचन किया जाता है वहीं अब जेल में कैदियों को फिल्में दिखाने का फैसला लिया गया है जिला कारगार के प्रतिक बैरक के बंदियों को हर रोज सुभह 12 बजे से दोपहर 3 बजे तक देश भक्ती और आध्यात्मिक फिल्में दिखाई जाएंगे पंजाब केसरी टीवी के लिए हरिद्वार से सतीष गुजराल की रिपोर्ट